ये देखिए, हो सकता है बातचीत जल्दी से जल्दी हो जाए, आज रात कल सुबह तक ये बातचीत हो जाए। बेलारूस बॉर्डर पर दोनों देशों के प्रतिनिधिमंडल पहुंचने शुरू हो गए हैं। पहले यूक्रेन ने कह दिया था कि हम बात नहीं करेंगे बेलारूस में, उस जगह से जहां से हमारे ऊपर मिसाइलें दागी जा रही हैं वहां बिल्कुल बात नहीं करेंगे, लेकिन यूक्रेन बॉर्डर पर बात करने के लिए तैयार हो गया है। आज रात या कल सुबह यूक्रेन और रूस में बातचीत संभव है। यहां हम आपको कीव शहर की तस्वीर अपने मेज पर लेकर आते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि बातचीत शुरू हो जाती है तो आक्रमण बंद हो जाते हैं, लड़ाई तो चलती रहती है। दोनों जो पक्ष है वो चाहते हैं हमारे हाथ में बार्गेनिंग पावर ज्यादा रहे। अब कीव निशाने पर है, ये तो स्पष्ट है पहले दिन से रूस के जनरल साहब। कीव के इस स्ट्रक्चर को देखते हुए आपको लगता है रूस घुसेगा भीतर? रूस की स्ट्रैटेजी क्या है? क्या वो कीव के अंदर लड़ाई लड़ना चाहता है और यूक्रेन जो चाहता है वो पूरा करना चाहता है?
ऐसा है कि पहले दिन से ही रूस ने ये नहीं चाहा कि, कि बिल्टअप इलाके में जाए। इसके कई कारण हैं।
रूस नहीं आना चाहता है, हाँ,
रूस अंदर नहीं आना चाहता है क्योंकि एक अगर अंदर जाते हैं तो काफी सिविलियन कैजुअलिटी होंगी और उनकी कैजुअलिटी बहुत होंगी। एक बिल्टअप एरिया की लड़ाई जो है एक कन्वेंशनल ऑपरेशन के लिए काफी खतरनाक साबित होती है, काफी टाइम कंज्यूमिंग होती है और कोलेट्रल डैमेज भी बहुत ज्यादा होते हैं जो रशिया नहीं चाहता है। रशिया का उद्देश्य है कि इस ऑपरेशन को जल्दी से जल्दी खत्म किया जाए। यही जैसा राजेश ने बताया था, इसी कारण से उन्होंने पहले उनके मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर को खत्म किया, air bases, air defence, defence establishment, डेढ़ सौ से ज्यादा, पंद्रह से ज्यादा एयर बेसेस, ये सब खत्म किए। और अब जो है वो चारों तरफ है, डिप्लॉयड है। अब अगर प्रेशर डालने के लिए आप देख रहे हैं, ऑयल डंप पे अटैक किया, बिजली काटी, बिल्कुल बिजली, बिजली, ताकि एक साइकोलॉजिकल प्रेशर बने और एक तंग होकर जो, जो उसको सरेंडर करे, माने कि हमारी जनता बहुत तंग है, दुखी है।
मतलब बिजली काट दो, पानी काट दो, ऊर्जा खत्म। हाँ, हम्म
क्योंकि अगर वो ज्यादा हिंसा होती है सिविल की, और कल को जब पुतिन अपनी सरकार बनाता है तो क्या उस सरकार को सपोर्ट मिलेगी वहां?
हम्म हम्म ना
वो तो बिल्कुल आज ही वो अगेंस्ट है, तो तब अगर इतनी कैजुअलिटी हो जाएंगी तो बिल्कुल उसको उखाड़ के फेंक देंगे।
एंटी हो जाए बिल्कुल जी।
कितने दिन तक रशिया बना रहेगा?
जनरल सिन्हा, इन सड़कों पर उतरेंगे वो, इन सड़कों पर आएंगे सब, इन सड़कों का रुख करेंगे कि हम ऐसे शहरी इलाके में आ जाएं जहां पर ये घर हो, इसे एक एक कंक्रीट बंकर के तौर पर आप कुछ फायर भी कर रहे हैं तो कोई असर नहीं पड़ रहा है, क्या होगा ऐसा?
एब्सोल्युटली जीरो पॉसिबिलिटी है। कोई भी मिलिट्री कमांडर, चाहे छोटा सा छोटा, जो अर्बन वॉरफेयर को जानता है, उसके नजदीक भी नहीं आता वो।
हाँ, तो अगर यूक्रेन ये सोच रहा है कि वो आए और हम गुरिल्ला वॉरफेयर को अंजाम देंगे इन सड़कों पर, ये देखिए अगर हम रिहायशी इलाकों के सारे इलाके देख लिए तो वो नहीं आने वाला है।
देखिए,
यूक्रेन गलत सोच रहा है रूस को।
यूक्रेन को यूक्रेन को भी पता नहीं आने वाला है। तभी हम मोलोटोव कॉकटेल से आप लड़ाई लड़ेंगे, देखिए, अर्बन वॉरफेयर में मोलोटोव कॉकटेल का बहुत बड़ा
मोलोटोव कॉकटेल क्या होता है? किसी आ, मतलब एक ऐसा हथियार होता है कि आप फेंके उसमें आग लग जाती है, बहुत इस्तेमाल
नहीं नहीं, आप
घर में बनाते
हमारे यहाँ भी जी
बॉटल लीजिए, आप अपनी कोका कोला की बॉटल लीजिए, उसमें डीजल डालिए, सुतली डालिए और एक डिटोनेटर डालिए, आप उड़ाइए, उड़ जाएगा ये, इसमें आग लग जाएगी।
हाँ। हाँ। हाँ।
देखिए मोलोटोव कॉकटेल
पेट्रोल डालिए, इंजन ऑयल डालिए, कपड़े में आग लगा के फेंक दिए गाड़ी के ऊपर आग।
तो ये ये ये
ये सारी चीजें मोलोटोव कॉकटेल के श्रेणी में आ जाती हैं।
वो पूरी पूरी वही है मोलोटोव और
जी
घर में बना सकते हैं।
कुछ नहीं, घर पे बनाते हैं जिसको पेट्रोल बम कहते हैं।
हाँ। हम्म हम्म बस फैंसी नाम हो गया है यहां पर।
इंडिया में पेट्रोल बम फेंका जाता है जब भी हो। हाँ, वो मोलोटोव कॉकटेल पुराना आर्मी का, यू नो, आर्मी पार्लेंस में कहते हैं, हमारे ग्रॉसरी और मिलिट्री टर्म का हिस्सा है। मगर बात यह है कि कोई भी कमांडर नहीं आएगा। मैं मैं भी इसका विश्लेषण पहले भी करता रहा। देखिए, जो खार्किव है, खार्किव में 80% रशियंस हैं और आपके बड़े अच्छे वो रिपोर्टर साहब हैं जो अभी बता रहे थे, वो नहीं आएगा। 80% सब वेट कर रहे हैं उसका, नहीं घुसेगा।